तो नोटबंदी पर प्रधानमंत्री Narendra Modi का फैसला सही या गलत, इस पर अर्थशास्त्रियों की राय बटी हुई है। कुछ नोटबंदी को सही बता रहे हैं तो कोई गलत। नोटबंदी पर आरबीआई के पूर्व deputy governor KC Chakrabarty क्या सोचते हैं, ये जानने के लिए लंदन में उनसे मिली ABP NEWS संवाददाता पूनम जोशी। और आपको बता दें, अर्थशास्त्रियों की राय हालाँकि बटी हुई है। चौदहवां दिन है नोटबंदी का, आज भी कतार खत्म खत्म नहीं हो रही है। आज भी बैंक्स के बाहर लंबी लंबी लाइन नजर आ रही है। रात के वक्त एक बजे कनॉट प्लेस पहुँचा ABP NEWS, वहाँ पर भी जावेद मंसूरी को लंबी लंबी लाइन देखने को मिली। ABP NEWS संवाददाता। इसके अलावा सरकार की तरफ से कई कदम बार बार उठाए जा रहे हैं ताकि लाइन कम से कम हो, लेकिन आरबीआई के पूर्व deputy governor केसी त्यागी क्या कह रहे हैं, KC Chakrabarty, वो सुनते हैं।
आरबीआई के एक्स deputy governor रह चुके 2009 से लेकर 2014 तक रहे श्री KC Chakrabarty इस वक्त हमारे साथ हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए, एबीपी में स्वागत है आपका सर। सबसे पहले जानना चाहूंगी कि आपके क्या विचार हैं इस demonetisation को लेकर के?
देखिए, demonetisation का कोई आर्थिक रैशनल युक्ति मुझे दिखाई नहीं देता है, लेकिन इससे जो है इकोनॉमी को फायदा कम होगा, नुकसान अधिक होगा। Demonetisation से लोगों को, आम आदमी को तकलीफें अधिक होगी, फायदा कुछ नहीं होगा। और ये जो आर्गुमेंट है कि काला धन या जाली नोट इसके लिए इसको बंद हो जाएगा, ये तो हमें लगता है सरकार भी नहीं बताए कि नहीं होगा, बताए कम होगा। अब कम होगा अधिक होगा तब पता चलेगा जब हमें पता चले कि कितना काला धन है, कितना जाली नोट है उस पर जो है, तभी वो पता चलेगा। मैं तो सोचता हूं कि इसमें जो है दो तीन लाख करोड़ रुपया वेल्थ जो है डिस्ट्रॉय हो जाएगा सिस्टम का। तो और ये जो है वेल्थ जो है वो इकोनॉमी में second order third order benefit देते हैं। लोग ये पैसा खर्चा करते हैं, उसको जाके सिस्टम में जो है वो यूज होता है, उससे गवर्नमेंट को टैक्स मिलता है, वो बेनिफिट चला जाएगा। लोग जो है अगर दो घंटा लाइन में खड़ा होके खुश है तो हमें कोई इतराज नहीं है, वो खुश है, मगर क्यों खुश है? तो मैं ही सोचता हूं कि शायद वो खुश है कि कुछ आ, दूसरे लोगों का पैसा थोड़ा कम हो गया तो ठीक है, उससे खुश है तो हमें कुछ बताने का नहीं है, मगर इससे उनको क्या फायदा होगा मुझे पता नहीं चल रहा है। जो आदमी टैक्स नहीं देता है उसको पकड़ने के लिए गवर्नमेंट के पास एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी है। हमें समझ में नहीं आता है कि नोट जो है उसका डिमोनिटाइज करके उनको कैसे आप पकड़ेंगे।
वो तो आपका टैक्स मशीनरी, इनकम टैक्स का प्रोसेस सिस्टम, वो इनको आइडेंटिफाई करना है। और बड़े मछली को गवर्नमेंट नहीं जानता है, इनकम टैक्स का इंटेलिजेंस को नहीं जानता है, ये तो मैं मानने के लिए तैयार नहीं हूं। बता रहे हो रुपया जमा हुआ है, बल्कि नोट जिसका कोई वैल्यू नहीं हुआ है वो जमा हुआ है।
आप
आपके घर में जो पैसा था वो जल गया, उसमें आपका नुकसान हुआ, और वो जो आदमी पैसा जमा किए थे उनकी कमाई की पैसा नहीं है, फोकट की पैसा था। मगर सरकार को क्या फायदा हुआ, लोगों को क्या फायदा हुआ, मुझे समझ में नहीं आया।
देखिए, जो आदमी ने कभी बैंक का, की शक्ल नहीं देखी थी, आज वो कम से कम बैंक जा रहे हैं, क्यू में खड़े हो रहे हैं, उस पूरे प्रोसीडियर को फॉलो कर रहे हैं।
कोई आदमी बैंक नहीं जाना चाहता है डेमोक्रेसी में, आपको जबरदस्ती क्यों बैंक भेजना चाहते हैं? उसका कोई पार्टिकुलर चॉइस नहीं है। वो तो इंसेंटिव देके उसको भेजने का है, आप तो गर्दन पकड़ कर उसको भेज रहे हैं। अगर यही जो है मनसा है इस चीज की, हमें कुछ कहने का नहीं है, मगर मैं समझता हूं कि कोई भी डेमोक्रेटिक सिस्टम में जबरदस्ती किसी से कोई काम कराना नहीं चाहिए।